सीनियर कॉमेडी एक्टर कादर खान लंबे समय से अपने बेटे और बहु के साथ कैनेडा में हैं लंबे समय से वे विमार चल रहे हैं जिसके बाद से शोशल मीडिया में उनके निधन की अववाएं खुब जोरो से उड़ी थी और इंडिया रेडियो के आधारिक ट्विटर हैंडलर से भी उनकी मौत की खबर की पुष्टी की गई थी जिसके बाद से कई मीडिया पोर्टल्स ने भी ये खबर चला दी थी लेकिन आपको बता दे कि इस खबर में बिल्कुल भी सचाई नहीं है उनके बेटे सर्फरास खान ने स्पॉट बॉय को इस बात की जानकारी दी है सर्फरास ने कहा है कि ये सारी खबरे फर्जी हैं इन में बिल्कुल भी सचाई नहीं है उन्हें सांस लेने में तकलीफ है कादर खान अस्पताल में भरती है सरफरास्ट के अनुसार डॉक्टरों की एक टीम लगातार उनकी हेल्फ पर नजर रखे है लेकिन उन्हें सास लेनी की दिक्कत के बाद बाइप वेंटिलेटर पर रखा गया है बता दे की कादर खान की पिशली साल घुटनों की भी सजरी की गई थी जिसके बाद से उनकी हेल्फ में लगाता गिरावट देखने को मिली है Hi everyone! क्या आपने YoYo TV आप डाउन्लोड किया? नहीं तो जल्दी जाएए और डाउनलोड कीजे YoYo TV आप जी हाँ जहाँ आपको मिलेगा News and Entertainment Masala जी हाँ, तो जल्दी जाएए और डाउनलोड कीजे YoYo TV आप